आपने कभी ना कभी इलेक्ट्रिसिटी से वायर में हीट प्रोड्यूस होता है ये सुने ही होंगे, लेकिन हीट कैसे प्रोड्यूस होता है मैं आपको बताता हूं। जब फ्री इलेक्ट्रॉन वायर में एक डायरेक्शन में फ्लो करता है तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन बहुत सारे एटम से या फिर इलेक्ट्रॉन से टकराते हुए जाते हैं, जिसे कॉलिजन कहते हैं। इसी कॉलिजन के कारण यानी कि धक्का मुक्की के कारण रेजिस्टेंस पैदा होता है, यानी कि रुकावट पैदा होता है। इसी रेजिस्टेंस और कोलिजन के कारण हीट प्रोड्यूस होता है। और ये तब होता है जब वायर पतला होता है और इसमें से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को फ्लो करवाया जाता है, यानी कि करंट को ज्यादा मात्रा में पास करवाया जाता है।